नमस्कार, IP presents let's talk Bharat में आपका स्वागत है और मेरे साथ आज मेरे प्रिय दोस्त, मेरे कॉलेज मेट, एक बेहतरीन कलाकार, एक पेंटर Shakti Singh Ahlawat, जो हरियाणा से हैं, हरियाणा में Rohtak में रहते हैं और artcollege Chandigarh से हम दोनों ने साथ में ही ग्रेजुएशन किया था, मेरे साथ हैं। स्वागत करते हैं Shakti Singh Ahlawat. कैसे हैं शक्ति?
Thank you, मैं ठीक ठाक हूँ, बिल्कुल बहुत मज़े में।
बहुत दिन बाद मिल रहे हैं हम।
हाँ बिल्कुल, तकरीबन आठ नौ साल बाद।
श-, हाँ, आठ नौ साल बाद। शक्ति के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो वो पहला दिन मैं आपको समझा, मैं आपको पहला दिन बताता हूं जिससे आपको काफ़ी समझ में आएगा। हम दोनों एक फर्स्ट ईयर के एक क्लास में बैठे हुए थे और शक्ति से मैंने कहा, शक्ति ने कहा कि मैं पोर्ट्रेट बना लेता हूँ। तो मैंने कहा किसका बना लेते हो पोर्ट्रेट? तो मैं किसी का भी पोर्ट्रेट बना सकता हूँ और बगैर देखे बना सकता हूँ। तो मैंने शक्ति से कहा, शक्ति तुम, अ, अमिताभ बच्चन का पोर्ट्रेट बना सकते हो? तो शक्ति ने बोला हाँ मैं बना सकता हूँ। तो मैंने कहा बना के दिखाओ। तो शक्ति ने सिर्फ अभी एक दो लाइन ही बनाई तो कैरेक्टर निकलना शुरू हो गया। तो मैं ये हैरान हो गया कि ये अभी artcollege में एडमिशन ही लिया है और इतना अच्छा बेहतरीन काम कर रहे हैं, तो ये तो आगे जाके पता नहीं क्या क्या ही करेंगे। और मैं तो कुछ जानता नहीं था, मैंने तो कभी स्क्रिबलिंग की ही नहीं थी, मैंने तो फोटोग्राफी के चक्कर में artcollege में एडमिशन लिया था। लेकिन वो फैसिनेटिंग डे था, मैं बहुत फैसिनेट हुआ था कि कितने, अ, अच्छे artist ने artcollege में एडमिशन लिया है। तुम्हें याद है
thank you. हाँ बिल्कुल याद है।
शक्ति और हमने पाँच साल साथ artcollege में बिताए और मैंने देखा कि शक्ति ने कॉलेज टाइम में जो सीखा, जो समझा, जिस तरह से अपनी लाइफ को वहाँ पर जिया, कॉलेज टाइम में ही इन्होंने पढ़ाई के साथ-साथ एक म्यूज़ियम लुधियाना में बन रहा था, गैलेंट्री जो, अ, अवार्ड विनर्स थे, जो हमारे फौजी भाई, उनका म्यूज़ियम एक तैयार हो रहा था।
अवार्ड विनर्स।
उसके अंदर तकरीबन डेढ़ सौ पे बनाए होंगे पोर्ट्रेट्स, तकरीबन डेढ़ सौ पोर्ट्रेट्स आपने बनाए।
हाँ, हाँ।
और हम बड़े फैसिनेट होते थे देख के कि कैसे कुछ ही दिनों में ये एक पिक्चर को देखकर एक शानदार पोर्ट्रेट बना लिया करते थे। क्या कहते हो शक्ति, वो क्या था, वो कॉलेज के साथ-साथ ये काम कैसे मिलना शुरू हो गया था?
आ, काम तो मिलना शुरू हुआ था, हमारी ही एक क्लासमेट थी किरण।
अच्छा किरण, हाँ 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 हाँ, यस,
किरण। वो अच्छे, अ, अ, अमीर घर के, अ, की बेटी थी।
ठीक,
तो जब उ-, आपकी तरह ही उसने भी जब एक कोई स्केच या, अ, पोर्ट्रेट मेरा देखा तो उसके मन में भी ये हुआ कि मैं इनसे कुछ काम करवाऊँ।
अच्छा,
तो उसने शुरुआत के लिए मुझे तीन अपने बुज़ुर्ग लोगों की, दादा या कौन थे, ताया चाचा जो भी उनके, उनकी फ़ोटोग्राफ्स ला के दे दी कि ये आप मेरे लिए स्केचेज बनाओ ब्लैक एंड वाइट, और एक का तीन सौ रुपये मिलेगा।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
उस वक्त तीन सौ रुपये में हमारा पूरा महीना निकलता था।
<laughs>
तो किरण ने एक किस्म से मेरा बिजनेस स्टार्ट करवाया।
ठीक। ओह क्या बात है।
और ये बात मैंने थोड़े दिन पहले भी उसको फ़ोन पे बताई है। मैंने कहा किरण, अ, मैं जो भी काम कर रहा हूँ ना उसमें शुरुआत तुम्हारे वहाँ से हुई है।
हाँ। बहुत बड़ी बात है।
हाँ, तो फिर क्या हुआ कि जो वो स्केचेज हो गए, वो उनके घर में भी अप्रिसिएशन मिली सब जो जिसने देखा, तो फिर वो कहते ये ये इनको कलर्ड भी बना सकता है क्या?
हम्म।
हाँ, मैंने कहा हाँ कलर्ड बना सकते हैं। फिर उसके थोड़े और ज़्यादा पैसे मिले ऑब्वियसली।
अच्छा। अच्छा हाँ ठीक यस।
तो इस तरीके से किरण के ही वहाँ से मुझे काफ़ी काम मिला, काफ़ी।
बहुत अच्छी बात है।
और उसके बाद फिर धीरे धीरे बात फैल गई, पता नहीं वो उस सर्कल से या कहीं से भी, फिर Chandigarh के ग्यारह सेक्टर, पाँच सेक्टर, चार सेक्टर से बहुत सारे लोग मेरे पास आने लगे कि हमने ये काम करवाना है, हमने ये पेंटिंग कॉपी करानी है कोई, या पोर्ट्रेट्स करवाने हैं हमारे बुज़ुर्गों के।
हम्म। हम्म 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 हम्म
और वो इस तरीके से मेरा काम शुरू हुआ।
हम्म। क्या बात।
मुझे याद है मैं आ, जब हॉस्टल में था तो मेरे जितने भी साथी थे, संदीप, प्रमोद और ये सब, मनोज, मनोज शाह, हाँ <laughs> वो सब जब भी उनको लगता था कि हमारे पैसे ख़त्म हो गए, वो मेरे मेरे से ले जाते थे उधार।
पाँच पांडव जो थे। हाँ।
वो हालांकि उन्होंने आज तक वापस नहीं किया कुछ। <laughs> तो वो वो लेकिन बड़ा अच्छा वो टाइम था।
ठीक। हाँ।
हाँ।
शक्ति ने during college time, College of Art Chandigarh, हमने बहुत शानदार समय बिताया कॉलेज में। अ, हम अभी याद भी कर रहे थे कि कौन-कौन से दिन थे, कैसे-कैसे समय गुजरा। तो शक्ति, अ, जो उस वक्त का समय था artcollege में, और उसके बाद भी हम कई बार गए वहाँ पर, तो हमने देखा कि माहौल बहुत बदल गया है। मतलब शायद हमारे ज़माने में 40-45% पर ही अप्लाई कर सकते थे, आजकल कुछ शायद बदला है,
हम्म हम्म। बिल्कुल, अब तो थोड़ा मुश्किल हो गया एडमिशन लेना वहाँ पे।
एडमिशन लेना मुश्किल हो गया है।
हम्म हम्म हम्म
हाँ, तो इसमें अ, अभी आज का जो दौर है उसमें क्या उसी तरह से, मतलब मैंने देखा है कि हमारा जो बैच था उसमें काफ़ी अच्छे artist भी बने, फोटोग्राफी में भी हमने भी अच्छा काम किया, शक्ति ने तो बहुत अच्छा काम किया ही है, विवेक ने, बाकी सब लोगों ने भी, रेणुका पुरी एक बहुत अच्छी artist बनी है फोटोग्राफी में, उसने मुकाम हासिल किया है, और बाकी भी सब कई गवर्नमेंट में गए हैं कुछ ऐसा।
हम्म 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 यस यस हम्म हम्म हम्म।
तो आज के स्टूडेंट्स, क्योंकि तुम तो आते जाते रहते हो, तो तुम्हें क्या लगता है कैसा आज का दौर कैसा है वहाँ पर?
नहीं, आज आजकल भी तकरीबन सभी स्टूडेंट अच्छा काम कर रहे हैं और वो हमसे भी ज़्यादा प्रोफेशनल्स हैं।
क्या बात है।
हम्म। वो हम उतना पैसे के मामले में उस वक्त नहीं सोचते थे, लेकिन अब जो स्टूडेंट्स हैं वो पहले उस चीज़ के बारे में सोच के फिर काम कर रहे हैं और वो अच्छा है, वो दोनों चीज़ें साथ साथ लेके चल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। मेरे ख्याल से इसका अवेयरनेस वो डिजिटल वर्ल्ड होने के कारण भी काफ़ी हुआ है।
हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि वो दोनों चीज़ें साथ लेके चल रहे हैं, आर्ट भी और उससे अर्निंग भी, तो वो अच्छा काम कर रहे हैं इस मामले में।
यस, हाँ, ठीक। हम्म हम्म हम्म। मेरे को आपको बताना बड़ा मेरे को हर्ष है, मुझे गर्व है शक्ति के ऊपर। शक्ति के काम जहाँ museums में डिस्प्लेड हैं, बहुत सारी गैलरीज में ये पार्टिसिपेशन रहते हैं, एग्जीबिशंस करते रहते हैं, वहीं president of India, governor houses Haryana, Punjab और बहुत ऐसे शानदार कलेक्टर्स जो हैं उनके पास इनका काम है, जो कि एक बड़ी बात है। मतलब जो हमें सोचकर भी गर्व लगता है, ऐसा लगता है कि देखिए हमारे हम साथ चले और इनका काम जब डिस्प्लेड होता है, कई बार हम लोग पिक्चर्स में देखते हैं Governor House में कहीं तस्वीर बन रही है, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो पीछे पेंटिंग्स दिखते हैं। खासकर मैं बात करूं तो जो ऑनर्स और जो अवार्ड्स शक्ति को स्टेट के लेवल पे, नेशनल लेवल पर, या फिर खासकर वो doctor A P J Abdul Kalam साहब ने आपको ऑनर किया था, अप्रिसिएशन जो हुआ था, वो बड़ी बात है।
अब अप्रिसिएशन
एक कलाकार जो बहुत छोटे से जगह से, हरियाणा के एक गांव से चला 1986 में और पाँच साल artcollege में लगाए, सीखा, समझा, लाइफ को जिया और कैसे वो आज इस बड़े मुकाम को हासिल कर चुके हैं, तो शक्ति उसका एक उदाहरण है, इंस्पिरेशन है। बहुत से स्टूडेंट्स को मैं देखता हूँ वर्कशॉप करते रहते हो, तो आजकल एस्टेब्लिशमेंट जो स्टूडियो है वो Rohtak में है और वहीं पेंटिंग करते हो, घर पे करते हो पेंटिंग्स।
Rohtak में बिल्कुल घर पे ही है। हम्म हम्म हम्म
और ये जो तस्वीरें हम देखते हैं कॉलेजेस की स्टूडेंट्स के बीच में, ये कहाँ की होती हैं?
हम्म। ये यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस की, स्कूल्स की भी बुलाया जाता है।
बुलाया जाता है वहाँ पे, स्टूडेंट्स को मोटिवेट करते हो।
यस, हाँ हाँ।
वेरी नाइस। शक्ति, हम लोग जब एक चीज़ को, एक कला को, संस्कृति को हम सीखे हैं, तो एक समय आता है जब वापस सोसाइटी को देना होता है।
हम्म, बिल्कुल।
तो वापस सोसाइटी को देने के टाइम पर आपको क्या लगता है कि हम लोग किस तरह से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, क्या क्या आजकल चल रहा है उसको लेकर के
हाँ, मेरा तरीका तो सोसाइटी को वापस पे करने का यही है कि मैं नई जनरेशन या आने वाली जितने भी जो भी बच्चे यंग स्टूडेंट्स कुछ सीखना चाहें, पूछना चाहें, जो मुझे आता है उस बारे में, तो वो मैं उनको बता सकूँ, सिखा सकूँ, और वो मैं करता हूँ, वो मैं करता हूँ।
करते हो? मैं देखता हूँ आप काफ़ी ट्रैवल भी करते हो, दिल्ली, मुंबई, इधर उधर सब जगह पे।
हाँ हाँ, वो शोज़ के लिए जाना पड़ता है, वर्कशॉप्स के लिए भी और शोज़ के भी लिए।
ठीक है।
एक बात और मैं जानना चाहता हूँ, और जो कि एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न भी और एज एन artist, क्योंकि हम लोग की एक जिम्मेदारी भी है, हम एक दौर से निकल रहे हैं आज की, आज के समय में, और चाहे हम माने चाहे हम नहीं माने, हम लोग के ओपिनियन डिफरेंट हो सकते हैं, बट एक टारगेट हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने रखा है कि हमें 2047 में एक विकसित राष्ट्र, डेवलप्ड कंट्री बनना है। तो डेवलप्ड कंट्री तो अमेरिका है। अगर हम अमेरिका को देखते हैं तो हाई राइज है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, कॉस्मेटिक्स देखते हैं, लाइट है, शाइन है, आईटी है, वेपन है, ये सब है। तो क्या हम भारत भी यही बनना चाहते हैं या हम डिफरेंट हैं?
आ, मेरे राय में हम थोड़े अलग हैं,
हम्म कैसे?
उस उस चीज़ से अलग हैं, क्योंकि हमारा जो माइंडसेट है, मानसिकता है और जो रहन सहन के हम आदी हैं, उस ही दायरे के अंदर रह के हम डेवलप प्रोग्रेस करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि खुशी वही चीज़ देगी।
हम्म ठीक। हम्म हम्म
हम किसी की नकल करके खुश नहीं हो सकते।
इसका मतलब हुआ कि जो हमारा सोच है, जो हमारा विचार है, तृप्ति है, कंटेंटमेंट बेस्ड हमारा जो फिलॉसफी लिविंग है, वो कैसे बड़ा हो वही दिखाई दे, डोमिनेट वही करे।
हाँ। हम्म हाँ बिल्कुल। मेरा पॉइंट ये है कि भारतीय रहते हुए हम विकसित बने, भारतीय रहते हुए।
हम्म ठीक। भारतीय रहते हुए हम विकसित बने, इसका मतलब जो हमारी आत्मीय सोच है, जो हमारी देखिए क्या है, वैल्यूज़ हैं, हाँ ये बहुत बड़ी बात है, वैल्यूज़ हमारे अपने रहने।
हाँ। हाँ। जो हमारी वैल्यूज़ हैं, वैल्यूज़ वो इंटैक्ट रहे, वो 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 ख़राब नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम खाली ऊपरी दिखावा, जैसे अमेरिका की आपने बात की, तो उसको हूबहू नकल करने ना चल पड़े,
ठीक। हम्म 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 ठीक। हम्म और
ये है। और उसके लिए उसके लिए हमें ArtAndCulture और हर एक हर एक एंगल पे डेवलपमेंट करनी पड़ेगी, हर एक एंगल पे।
ठीक। तो इसमें जब हम समृद्ध राष्ट्र होंगे या विकसित राष्ट्र होंगे तो कला और संस्कृति जो हमारा सब्जेक्ट है, ये कैसे कंट्रीब्यूट करेगी?
देखिए, कला तो समाज का आईना ही होती है।
हम्म
जब देश हमारा विकास करेगा तो ऑटोमेटिकली उसके साथ साथ कलाओं का भी विकास होगा, ऑब्वियसली।
हम्म हम्म
तो और फिर artist अगर कुछ थोड़ा सा और ज़्यादा समृद्ध हो जाएंगे तो वो थोड़ा और अच्छा काम करना भी शुरू करेंगे, ये भी ऑब्वियस है।
हम्म ठीक। हम्म
तो इस तरीके से वो फिर समाज को artist पेश करता है अपनी पेंटिंग से या किसी भी मीडियम में, चाहे वो फोटोग्राफी है, पेंटिंग्स हैं, फिल्में हैं, कुछ भी, उसके थ्रू वो समाज का ही एक रूप दिखाता है।
हम्म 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 ठीक।
जब artist समृद्ध होंगे तो हो सकता है उनमें थोड़ी सी और पॉजिटिविटी आएगी और थोड़ी अच्छी चीज़ें और थोड़ी अच्छी शिक्षा लोग देखने लगेंगे आर्ट के थ्रू तो उसका योगदान रहेगा विकास में।
हम्म। ठीक। बहुत सुंदर। अ, वैसे देखा जाए तो कला और कल्चर, संस्कृति, ये हमारा जीवन शैली का पार्ट है। हम लोग जीते हैं इसको, अपने घरों को हम उसी तरह से सजाते हैं। हम लोग अगर हम अपने थोड़े से नेटिव प्लेस की तरफ जाएं या उन एरियाज़ में जाएं जहाँ की कुछ खासियतें हैं, तो वो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ही हम लोग उसको एंजॉय करते थे।
हम्म।
अभी कला प्रदर्शन का कारण बन गई है, कमर्शियलाइजेशन में भी ज़्यादा हो गया है।
हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है कि अगर हम उसको नेचुरल बिहेवियर में भी अडॉप्ट करना शुरू करें और ज़्यादा बेहतर होगा, ज़्यादा बेहतर होगा।
यस बिल्कुल। वो और ज़्यादा अच्छा होगा। हाँ हाँ।
तो यहाँ आदत बनाएं, रोज़मर्रा में जीवन शैली में अडॉप्ट करें, उसमें संतुष्टि भी है और उसमें एक विरासत जो हमारी लेगेसी है, बहुत लंबा हमारा इतिहास है जीवन को जीने का, जिसको आज देश विदेश भी एस्पायर करते हैं।
उसको हम एक आदत बनाएं अपनी आदत। हम्म। हाँ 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 बिल्कुल। हम्म।
आपने देखा होगा हमारे यहीं पर भी स्टूडेंट बाहर से आए हुए हैं और वो मल्टीकल्चरल अप्रोच को समझने आते हैं, BharatKiSanskruti कला को समझने आते हैं और फैसिनेट होते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
मैंने उनके आंखों में आंसू देखे हैं, हमें वापस नहीं जाना ऐसा बोलते हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो ऐसा क्या है जिसको हम ये एस्पायर करते हैं? हम लोग तो वेस्टर्न वर्ल्ड को देखते हैं कि इनके पास में देखिए क्या क्या है, बढ़िया जीवन शैली है, बड़े बड़े you know इंफ्रास्ट्रक्चर है, और हम लोग अपना देश छोड़ के वहाँ जा रहे हैं और वो लोग यहाँ के बारे में बात करते हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे संस्कृति को, कला को, जो हमारा जीवन शैली है, जीने का ढंग है, उसको समझने यहाँ आते हैं और फिर बोलते हैं यहीं रहना है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
कितनी बड़ी बात है।
बिल्कुल। मुझे लगता है इसकी वजह ये एक हो सकती है कि हमारा जो लाइफस्टाइल है, जीवन शैली है, वो थोड़ी सरल है।
हाँ, सरल है,
सरल है और सरल चीज़ हमेशा सुख देती है और इसीलिए उन लोगों को यहाँ रहना अच्छा लगता है।
बहुत सुंदर। हम्म,
ये ये एक ये एक वजह हो सकती है।
अमेजिंग बात बोली है।
हम्म।
सिंप्लिसिटी जो है हमारी, वो उनको फैसिनेट करती है क्योंकि वो थक चुके हैं एक मटेरियलिस्टिक लाइफ को जो वो जी रहे हैं, नकली लाइफ को जी रहे हैं।
यस यस यस। हाँ। एक नकली लाइफ जीते हुए।
यस, हाँ, बहुत सुंदर बात है।
हाँ हाँ हाँ। यस यस।
हमारा खान पान, हमारे जो यहाँ का भारतीयता है, एक परिवार में जो उनका सिस्टम चलता है, उसको लेकर ये लोग बड़े फैसिनेट हो रहे हैं और यहाँ आते हैं उसको समझने के लिए।
हम्म हम्म। यस।
तो शक्ति, अब जितना भी आज तक आपने एक्यूमुलेट किया है, आपने अच्छा सीखा था, अच्छा जिया है, कला को एक अच्छे मुकाम तक पहुंचाया है और फ्रेटर्निटी भी देखती है।
हम्म।
आज हम बात करते हैं कि भाई अच्छे artist तो अखबार में भी देखते हैं, जगह जगह देखते हैं, शक्ति का नाम आता है। अब आगे क्या?
अब आगे बस मैं इसको थोड़ा और बड़ा करना चाहता हूँ, थोड़ा और बड़ा, और उसमें फिर वही बात, अपनी सादगी और अपनी भारतीयता और अपने कल्चर और अपने वैल्यूज़ को नहीं छोड़ूंगा, उसी को बढ़ावा देने के लिए, उसी को साथ रखते हुए कुछ बड़ा करना चाहता हूँ।
हम्म बहुत सुंदर, ग्रेट। बड़ा का मतलब यही है कि हम लोग जो आज जो नॉलेज को एकोमुलेट किया है या जिस तरह के वैल्यूज़ को हम लोग जी रहे हैं, वही आप चाहते हैं कि हम उसको ही और जिएं और बड़े में जिएं। मैं बताता हूं आपको कि शक्ति आईआईपी के साथ भी जुड़े हुए हैं। जब भी हमें शक्ति सिंह जी की ज़रूरत पड़ती है, मैं जी भी लगा रहा हूँ तो फॉर्मेलिटी भी होनी चाहिए ना, तो आ, तो मुझे ऐसा लगता है कि हर जगह जहाँ भी इंस्टीट्यूशंस में ज़रूरत महसूस होती है, बुलाया जाता है, तो शक्ति की प्रेजेंस वहाँ दिखाई देती है, which is society को गिविंग बैक जिसको हम बोलते हैं। शक्ति बहुत समय बाद हम मिले, बड़ा अच्छा लगा ये डिस्कशन करके। कोई और बात जो आप बताना चाहते हो, कोई एक्सपीरियंस आप शेयर करना चाहते हो?
नहीं, बहुत मज़ा आया इतने साल बाद मिलके और बात करके, और हमें कॉलेज के वही साथ बिताए हुए लम्हे पल सब याद आ गए और बहुत मज़ेदार टाइम था वो।
हाँ,
और बस हम ऐसे ही जो हमारे पास है वो समाज को देते रहेंगे।
देते रहेंगे, यस। शक्ति के की जनरेशन जो अब आने वाली जनरेशन है, उनमें भी उनकी जो डॉटर है वो पीएचडी कर रही है पंजाब यूनिवर्सिटी से, उनके जो बेटे हैं वो साउथ अफ्रीका की किसी बड़ी संस्था के साथ जुड़े हैं, आर्किटेक्ट हैं, अच्छा कार्य कर रहे हैं, Rohtak में एस्टेब्लिश्ड हैं। और इनकी जो श्रीमती हैं वो भी हमारे कॉलेज की एक स्टोरी है।
हाँ।
<laughs> तो बहुत अच्छा परिवार है और अच्छी तरह से अपने लाइफ को जी रहे हैं, एक सुख संपदा समृद्धि को एंजॉय कर रहे हैं, जो कि कला में, कला उसको श्रृंगार दे देती है,
ये सब भी कला की वजह से ही है।
हो पा रहा है। यस।
हाँ बिल्कुल।
तो आज के इस पॉडकास्ट में Shakti Singh Ahlawat, एक कलाकार, अपनी वैल्यूज़ को लेकर चलने वाले, कला के माध्यम से सोसाइटी को जो वापस दिया जा रहा है, इसके चलते एक बड़ा काम कर रहे हैं। और मानना उनका यही है कि जो ViksitBharat का हमारा लक्ष्य है उसमें कला और संस्कृति एक बड़े तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकती है अपनी वैल्यूज़ को साथ में लेकर के चलने से। मुझे बड़ी खुशी है आज शक्ति हमारे घर आए हैं, हमने बातचीत करी, तो thank you so much Shakti. फिर मिलते हैं एक बार और, और लंबी बड़ी बात करेंगे।
बिल्कुल।
तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।